किसान साथियों नमस्कार, जय हिंद। एक बार फिर Agriculture Samridhi चैनल में आपका हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है। आज हम किन्नू के प्रबंधन के बारे में आपसे बात करेंगे इस वीडियो में, और आप अंत तक बने रहना क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है कि किसान को बागवानी में जैसे किन्नू की हम बात कर रहे हैं तो इसमें प्रबंधन में जैसे खाद का प्रबंधन है, पानी का प्रबंधन है, उसकी प्रूनिंग है, इन विषयों को बड़ा ही गंभीरता से लेना चाहिए। और उसके साथ साथ सबसे एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात हम आज करने वाले हैं इस वीडियो में, वो है बाग में हमें फलों की तुड़ाई कैसे करनी चाहिए और किस प्रकार हम उसका बाजार तक लेके जाना चाहिए और किस प्रकार किसान को फायदा हो सकता है। इस विषय को लेकर हम आज ये वीडियो बना रहे हैं। आप अंत तक इसको देखना ताकि आपको हर पहलू का पता चलेगा, क्योंकि किन्नू बहुत ही ज़्यादा जूस वाली फसल होती है और उसकी तुड़ाई का बहुत ही मुख्य पार्ट होता है। और अगर हम उसकी साफ सुथरी तुड़ाई करेंगे और किस समय हमें तुड़ाई करनी चाहिए, और ख़ास करके मैं किसानों को कहना चाहूँगा कि वो खुद उसकी तुड़ाई करें, प्रबंधन करें और आखिर बाज़ार तक खुद लेके जाएं ताकि उनको अच्छा दाम मिले। और वो दाम जब मिल सकता है जब उनके हम बारीक बारीक पहलुओं पर भी काम करेंगे। किसान साथियों, किन्नू की तुड़ाई पर हम बात कर रहे हैं तो किन्नू की तुड़ाई के अंदर, हार्वेस्टिंग के अंदर हमें सबसे पहले कुछ सावधानियों की ज़रूरत रहती है। और किन्नू की तुड़ाई के लिए कुछ हमें औजार भी चाहिए, कुछ साधन चाहिए, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण है कि हमें छोटी कैंची का इस्तेमाल करना चाहिए और हमें सीढ़ी भी चाहिए। ऊपर जैसे कोई अगर फल है तो ये सीढ़ी इस्तेमाल होती है। इसके अलावा इसमें कैरेट की आवश्यकता रहती है, क्योंकि माल हमें कैरेट में डालना चाहिए। इसमें 20-22 किलो माल हमारा किन्नू आता है। इसके अलावा हमें बैग चाहिए, तुड़ाई बैग के अंदर डालना चाहिए किन्नू को, ताकि ये बहुत ही जूस वाली फसल है। ये बैग है, इसमें हमें डालना चाहिए किन्नू को। अगर हम ऊपर से अगर नीचे अगर किन्नू को डालेंगे तो इसमें घाव हो जाएगा और ये जूस का एक कटोरा है और उससे हमारा फ्रूट का नुकसान होगा और हम इसे दूर तक अगर मार्केट करना है तो इसको नहीं ले जा सकते। तो ये जो हमारी कुछ चीज़ें हैं, इनका हमें तुड़ाई में ध्यान रखना चाहिए। और अगर हम इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो हमारी जो तुड़ाई है किन्नू की, जो हार्वेस्टिंग है वो बहुत बढ़िया होगी और इससे हमें अच्छे दाम भी मिलेंगे और हमारा जो किन्नू है वो ख़राब नहीं होगा। ये आप देख सकते हो जैसे ये बैग लगाया हुआ है और हाथ में एक छोटा सा कटर है जिससे हम किन्नू की हार्वेस्टिंग करेंगे। और आप देख सकते हो कि किस तरह से किन्नू की कटाई हो रही है और इसको बटर कटिंग बोलते हैं। ये बिल्कुल इसको नज़दीक से काटा जाता है ताकि एक दूसरे से टकराव करके ये घाव ना बने। और ये देखो कितनी शानदार तरीके से एक एक जो किन्नू है इसको काट के थैले में डाला जाता है और फिर इसको सफाई की जाती है ग्रेडिंग सॉर्टिंग मशीन से और फिर इसके बाद में बाज़ार भेजा जाता है। और हमें और भी अच्छा अगर करना हो और फ्रेश फ्रूट जो हमारी स्थानीय मंडी में भेजना हो तो हम इसका दो पत्तों के साथ भी कटाई कर सकते हैं। जिस तरह ये कटिंग हुई है और ये फ्रेश फ्रूट बहुत ही जो ग्राहक है उसको अपनी तरफ खींचता है और मार्केट में इसका अच्छा दाम मिलता है। आप देख सकते हो कि बहुत ही शानदार तरीके से इसकी तुड़ाई हो रही है, क्योंकि ये एक बहुत ही जूस वाला फ्रूट है और जूस में इसमें ब्लक में जूस होता है और इसको हमेशा ही ऊपर से नहीं डालना चाहिए, बिल्कुल इसको साथ से बटर कटिंग इसको बोलते हैं और सीधा बैग में ही डालना चाहिए, क्योंकि ऊंचाई पर भी फ्रूट लगे होते हैं, इसके लिए हमें सीढ़ी का इस्तेमाल करना चाहिए और बटर कटिंग भी के द्वारा ही इसकी कटाई करनी चाहिए ताकि इसके घाव ना हो। वैक्सीन भी किया जा सकता है फ्रूट को, लंबा कहीं मंडी करनी हो, दूर भेजना हो तो वैक्सीन किया जाता है। तो किसान भाइयों, ये बहुत ही अच्छा तरीका है किन्नू की तुड़ाई का, एक कैंची के साथ बहुत ही शानदार तरीके से जो आप देख सकते हो और बिल्कुल नज़दीक से काटा जा रहा है। बिल्कुल नीचे गिरने से इसमें अंदर ही अंदर जूस खराब हो जाता है और एक दूसरे किन्नू में साथ लगने से उसमें फंगस आ जाएगा और उसका नुकसान हो जाता है। तो ये बहुत ही बटर कटिंग जिसको हम बोलते हैं किन्नू की, बहुत ही सटा के इसको तोड़ा जाता है जहाँ इसमें घाव ना हो। आप देख सकते हैं बिल्कुल सटा के इसको तोड़ा गया है ताकि एक दूसरे किन्नू के साथ लगने से इसमें घाव ना हो और बहुत ही शानदार तरीके से इसकी तुड़ाई की जा रही है। इसके लिए हमें ग्लव्स हाथ में डाले हुए हैं ताकि इसमें ये कांटे वाला झाड़ वाला पौधा है ताकि इसमें कहीं घाव ना हो। एक छोटी सी कैंची भी हाथ में होती है जिसे तोड़ा जाता है और फिर इसको बैग में डाला जाता है। तो हमें कैरेट चाहिए, एक छोटी कैंची चाहिए और एक हमें सीढ़ी भी आवश्यकता रहती है। और इस तरह से हम इसकी हम हार्वेस्टिंग करते हैं। आप देख सकते हो कैसे ऊपर से हम इसकी तुड़ाई कर रहे हैं।
ऊँचे फ्रूट को कलेक्ट करने के लिए हमें सीढ़ी की आवश्यकता होती है। तो बहुत ही शानदार तरीके से इसको एक एक पीस को किन्नू के बैग में भी डालते हैं साथ ही साथ, ताकि कहीं इसके नीचे गिरने से किन्नू का जो जूस है वो कहीं नुकसान ना हो जाए, क्योंकि अंदर ही अंदर इसके घाव हो जाते हैं। और साथ में हम जो स्थानीय मार्केट करते हैं नज़दीकी, उसमें हम इस तरह के दो पत्तों के साथ भी किन्नू काटते हैं, ताकि ऊपर का एक जो हम मुंह बोलते हैं, एक ऊपर का जो कैरेट का जो मुख होता है वो इससे ढका जाता है और फ्रेश फ्रूट बाज़ार में जाता है और जो कस्टमर है वो बड़े चाव से इसको पसंद करते हैं और ख़रीदते हैं। विटामिन सी से भरपूर ये बहुत ही शानदार वैरायटी है और इस समय पूरा हमारा पीक सीज़न है, कलर भी है, मिठास भी है और किन्नू में जो खाने वाले हैं, चाहने वाले हैं, वो बड़े चाव से इसको बड़ा पसंद करते हैं। और इस समय पूरा मैं कह सकता हूँ किन्नू अब रस से लबालब भरा हुआ है और इसकी हार्वेस्टिंग हो रही है।
किन्नू को।
जो हमने क्रेटों में भर लिया है उसको हम ग्रेडिंग यूनिट तक लेके जाएंगे। tractor ट्रॉली आ चुकी है और इसके ज़रिए हम अब इसको हमारी सॉर्टिंग ग्रेडिंग यूनिट है उस तक जाएगी और वहाँ इसकी साफ़ सफाई उसके ग्रेड हम करेंगे और फिर ये मार्केट में हम इसको लेके जाएंगे। तो ये देख सकते हो आप, इसको रखा जा रहा है ट्रॉली के अंदर और शानदार तरीके से इसकी ग्रेडिंग सॉर्टिंग करके ताकि अच्छा दाम मिले। तो ये इसकी प्रोसेसिंग है हार्वेस्टिंग की, तोड़ने की, तुड़ाई की और फिर इसका मार्केट भेजने का सिलसिला शुरू होगा। तो किसान साथियों, आप देख सकते हो किस प्रकार से इसका प्रबंधन किया जाता है। किसान साथियों, इस वीडियो में हमने किन्नू की हार्वेस्टिंग कैसे करनी चाहिए, तुड़ाई कैसे करना चाहिए, इसमें प्रबंधन के बारे में आपको विस्तार से दिखाया है। और आपको अगर अच्छा लगा हो तो आप इस Agriculture Samridhi चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको समय समय पर और अच्छी वीडियोस मिलती रहें। और और भी आपके कोई सुझाव हैं तो वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें ताकि हम उसका और सुधार कर सकें और किसान का हम भला कर सकें। आपका बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।